आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि एक प्याज का इस्तेमाल करके आप अपने घर को कैसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज यहाँ पर लिया है और इसे हम कट कर लेंगे टू पार्ट्स में। तो टू इक्वल पार्ट्स में हम इसे कट करेंगे बीच से इस तरह से, और उसके बाद हम इसे इस तरह से हल्का सा नीचे से ट्रिम कर लेंगे। नीचे के हिस्से को कट नहीं करना है, ऊपर के हिस्से को हमने कट कर दिया है। इस तरह से छिलका निकालने की ज़रूरत नहीं है और इस तरह से इवन प्याज का पीस हमारे पास तैयार है। अब हमने एक मीडियम साइज़ का ब्रश लिया है और इस तरह से ग्रीन कलर के स्ट्रोक्स बना रही हूँ मैं एक शीट के ऊपर। कोई ए फोर साइज़ की शीट ले सकते हैं या फिर बड़ी शीट भी आप ले सकते हैं इस तरह से। तो इस तरह के स्ट्रोक्स आसानी से आप तैयार कर सकते हैं। जो ठीक से नहीं बने हैं हम उन्हें इस तरह से बराबर कर सकते हैं। तो सिंपल स्ट्रोक्स बनाने हैं, आपको ज़्यादा पेंटिंग नहीं आती है तो कोई ज़रूरी नहीं है आपको ज़्यादा पेंटिंग आए, आप आसानी से इस तरह के स्ट्रोक्स बना सकते हैं। उसके बाद हमने अनियन लिया है, अनियन के ऊपर मैंने सेम कलर लगा लिया है, ऑरेंज कलर का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ इसमें। और उसके बाद आप प्रिंट करके एक बार देख लें ये ठीक इसका प्रिंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये देखिए इसका प्रिंट ठीक आ रहा है। अब हम इसको शीट के ऊपर इस तरह से लगाएंगे। तो पहले मैं ऊपर साइड में सारे फ्लावर्स बना लूँगी। ये देखिए एक कलर का इस्तेमाल करके पहले मैं सारे फ्लावर्स बना लूँगी। उसके बाद अनियन को क्लीन करके हम दूसरे फ्लावर्स बनाएंगे दूसरे कलर्स के। तो ये देख सकते हैं बहुत ही आसानी से इसके ऊपर फ्लावर्स बनकर आ रहे हैं, बहुत ही सुंदर प्रिंट आ रहा है। और अब हमने अनियन को क्लीन कर लिया था, उसके बाद मैंने इस पर पिंक कलर अप्लाई कर दिया था। ऊपर की साइड में सारे फ्लावर्स होने के बाद हम सेंटर में फ्लावर्स बना रहे हैं। तो बहुत सारे फ्लावर्स हमने यहाँ पर बना लिए हैं और ये हमारी पेंटिंग बनकर तैयार हो गई है। एक थिक चार्ट में से मैंने इस तरह की पट्टियाँ कट कर ली हैं, दो बड़े साइज़ में और दो छोटे साइज़ में, जिनको मैं किनारों पर इस तरह से लगा रही हूँ। तो दोनों साइडों में हम पट्टियाँ लगा लेंगे। आप जैसे चाहे इसे फ्रेम कर सकते हैं। मैं एक सिंपल सा तरीका आपको बता रही हूँ। पट्टियाँ लगाने के बाद ये देखिए इसके जो कोने हैं उनको हम इस तरह से पीछे की तरफ मोड़ देंगे, जिससे ये काफ़ी थिक हो जाएगी पेंटिंग। और उसके बाद आमने सामने की पट्टियाँ भी हम इस तरह से लगा लेंगे। तो चलिए दोनों स्ट्रिप्स भी लगा लेते हैं। तो ये नीचे की स्ट्रिप लगा दी है और इसी तरीके से ऊपर भी एक स्ट्रिप लगा देंगे और पीछे की तरफ हम एक धागा लगा देंगे इसमें लूप बना करके, जिससे हम इसे किसी कील पर लगा सकते हैं। और साथ ही हमें एक कार्डबोर्ड भी लगाना पड़ेगा इसके पीछे, तो इसी के नाप से कट करके एक कार्डबोर्ड आप लगा सकते हैं इसके पीछे, इससे आपकी बहुत ही सुंदर सी पेंटिंग बनकर तैयार हो जाएगी सिर्फ पाँच मिनट के अंदर। ये देखिए ऊपर नीचे के साइड के जो एक्स्ट्रा स्ट्रिप के पीसेस थे वो कट कर लिए हैं और ये पीसेस हम पीछे की तरफ चिपका रहे हैं।
इन पीसेस को चिपकाने के बाद आप एक पतला कार्डबोर्ड इसके नाप से इस पर चिपका दें और उसे कट कर दें। और ये देखिए पेंटिंग बन करके तैयार हो गई है। तो इस तरह से अनियन का इस्तेमाल करके आप बहुत ही आसानी से फ्लावर्स बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका बताया है मैंने आपको फ्लावर्स बनाने का और इस तरह की पेंटिंग बना करके आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। इस तरह की दो तीन पेंटिंग्स आप एक साथ लगाएंगे तो आपका घर बहुत ही सुंदर लगेगा आपकी वॉल। तो ये था आज का वीडियो। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर करें। Thanks for watching.